Hello everyone, welcome to Imperial Agro Classes. में सुनील एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं JET 2024 की काउंसलिंग के बाद में आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लेकर कॉलेज में रिपोर्टिंग करवानी है। ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर एक दो डॉक्यूमेंट्स आपके छूट जाते हैं तो हो सकता है आपका एडमिशन कैंसिल। तो यहाँ पर इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा, वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं सर्टिफिकेट की। तो आपको 10th की मार्कशीट और उसका सर्टिफिकेट लेके जाना है। सारे ही डॉक्यूमेंट्स आपको ओरिजिनल और फोटोकॉपी दोनों ही फॉर्म में लेकर जाने हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। अब दूसरे नंबर पर आता है आपका सीनियर सेकेंडरी का सर्टिफिकेट और मार्कशीट। फिर यहाँ पर 3 सर्टिफिकेट जो हैं, जैसे जो MSc के लिए जिन्होंने स्टूडेंट ने आवेदन किया है उनको लेकर जाना है। जैसे यहाँ पर दिया है UG PG का जो प्रोविजनल डिग्री सर्टिफिकेट है वो जेट वाले बच्चों को लेकर नहीं जाना है, ये भी जेट वाले बच्चों को लेकर नहीं जाना है। और आगे यहाँ पर दे रखा है UG PG की जो रिलीवेंट मार्कशीट है वो भी आपको लेकर नहीं जानी क्योंकि अभी आपने 12th पास की है। फिर उसके बाद में यहाँ पर दे रखा है जो आपका कास्ट सर्टिफिकेट है वो भी आपको लेकर के जाना है। फिर उसके बाद में माइग्रेशन सर्टिफिकेट, फिर आपका ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट, ये भी आपको लेकर जाना है। फिर यहाँ पर अगर आप डिफेंस कोटे से हो तो आपको जो डिफेंस का सर्टिफिकेट है वो लेकर जाना है। वो कैसे बनाना है वो जो आपकी जेट की गाइडलाइन दी थी उस गाइडलाइन के अंदर मेंशन कर रखा है। फिर बात करते हैं अगर आप फिजिकल हैंडीकैप हो तो फिजिकल हैंडीकैप का जो 40% का सर्टिफिकेट है वो आपके पास अगर है तो वो लेकर जाना है। फिर उसके बाद में डेट ऑफ बर्थ के लिए आप कोई भी गवर्नमेंट अथॉरिटी की आईडी लेके जा सकते हो, जिसमें आप आधार कार्ड लेके जा सकते हो। फिर बात करते हैं सेल्फ डिक्लेरेशन सर्टिफिकेट, जिसका फॉर्मेट जो है वो JET 2024 के पोर्टल या वेबसाइट पर दे रखा है, वहां जाके डाउनलोड कर लेना। फिर आप गैप सर्टिफिकेट आपको लेकर जाना है। गैप सर्टिफिकेट का मतलब ये है 12th पास करने के बाद में अगर एक साल आपने तैयारी की है और उसके बाद आपका जेट में सिलेक्शन हुआ है तो आपको गैप सर्टिफिकेट बनवाना है। अगर आपने 12th पास करने के बाद में सीधा ही जेट का एग्जाम दिया है तो आपको ये गैप सर्टिफिकेट नहीं बनवाना है। फिर डोमिशियल सर्टिफिकेट, जिसको अपन मूल निवास कहते हैं। फिर उसके बाद में दे रखा है proof of domicile criteria residential requirement if any, अगर है तो लेके जाना है वरना कोई ज़रूरत नहीं है। फिर आपको आधार कार्ड लेके जाना है। फिर अंडरटेकिंग और रैगिंग का एक सर्टिफिकेट होता है जो ई मित्र से बन जाएगा, वो लेके जाना है। फिर उसके बाद में आपको 4 फोटोज़ लेके जानी है पासपोर्ट साइज़ की। फ़ोटोज़ वही लेके जानी है जो आपने ऑप्शन फॉर्म के अंदर, सॉरी जो आपने जेट के फॉर्म के अंदर फिल की थी। फिर उसके बाद में सीट अलॉटमेंट का जो लेटर है फाइनल काउंसलिंग के बाद में जो आएगा आपकी आईडी के ऊपर, वो लेके जाना है आपको, उसकी फ़ोटोकॉपी या प्रिंट आउट निकालना है। फिर आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है जो आपने जेट का फॉर्म भरा था वो भी आपको लेकर जाना है। आपका जो एडमिट कार्ड है जो जेट एग्ज़ाम देने के बाद में देते वक्त जो आपका एडमिट कार्ड आपको आया था वो एडमिट कार्ड लेके जाना है। फिर स्कोर कार्ड जो आपका रिजल्ट आया वो लेके जाना है आपको। फिर आपका कैरेक्टर सर्टिफिकेट लेके जाना है और साथ में वो मोबाइल भी लेकर जाना है या जो मोबाइल नंबर आपने फॉर्म भरते समय दिए थे।
क्योंकि उसी पर OTP आएगा और उस OTP से ही आपका एडमिशन वेरिफिकेशन होगा। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you.